नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Haryana में 25 अक्टूबर को विधानसभा सत्र की शुरुआत हुई और 25 अक्टूबर को सभी विधायकों ने विधायक पद की शपथ भी ली। इस कड़ी में इंडियन national लोकदल की तरफ से चुनाव रानिया विधानसभा सीट से जीते अर्जुन चौटाला ने भी यहां पर शपथ ग्रहण की। अर्जुन चौटाला हरी पगड़ी पहने हुए नजर आए, सफेद कुर्ता पहने हुए नजर आए, अपनी पार्टी का पूरा सिंबल यहां पर अर्जुन चौटाला नजर आ रहे थे। और अर्जुन चौटाला शपथ लेने के बाद मीडिया के सामने एक बड़ा खुलासा करते हुए नजर आते हैं। उनका ये कहना होता है कि बेशक हम ज्यादा सीटें ना जीते हों, हम दो सीटों पर रह गए हों, लेकिन अभय चौटाला को लेकर अर्जुन चौटाला ने कहा कि ऐलनाबाद की जनता अभी भी अभय चौटाला को अपना विधायक मानती है। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि पार्टी में इंसान कहीं ना कहीं खत्म होने की कगार पर पहुंच जाता है, पार्टी खत्म हो जाती है, लेकिन विचारधाराओं का कभी अंत नहीं होता है। विचारधाराओं का अंत ना होना यही दर्शाता है। जब अर्जुन चौटाला से पूछा गया कि जजपा और इंडियन national लोकदल एक ही धारा में बहते हुए नजर आए, क्योंकि जननायक जनता पार्टी ने भी चुनाव नहीं जीता और इंडियन national लोकदल दो सीटों पर सिमट कर रह गया, तब यही अर्जुन चौटाला की तरफ से कहा गया कि विचारधाराएं कभी समाप्त नहीं होती हैं, पार्टी समाप्त हो जाती है, इंसान इधर का उधर हो जाता है, लेकिन विचारधाराएं वही रहती हैं। और हमारी पार्टी और हमारे परिवार की विचारधारा चौधरी देवीलाल के नेतृत्व में है और इसी विचारधारा की आने वाले समय में जीत भी मुमकिन होते हुए नजर आएगी। विधानसभा में भी दहाड़ते हुए अर्जुन चौटाला नजर आए और इस कड़ी में देखा जाए तो अर्जुन चौटाला अब अभय चौटाला की पार्टी इंडियन national लोकदल जो है उनके बेटे हैं अर्जुन चौटाला, अब वो कहीं ना कहीं मुख्य चेहरे के रूप में नजर आ रहे हैं। और कहीं ना कहीं संकेत ये भी दे दिया कि जजपा हो या इंडियन national लोकदल हो, है परिवार का हिस्सा, विचारधारा भी चौधरी देवीलाल को लेकर है। तो अब सीधे तौर पर उनका दावा है कि भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव बेशक जीत लिया हो, लेकिन हरियाणा की जनता अभी भी भारतीय जनता पार्टी को नापसंद करती है और इसी का दावा करते हुए आने वाले चुनावों को लेकर भी जीत का दावा अभी से अर्जुन चौटाला के जरिए किया गया है। इस पूरे मुद्दे को लेकर, अर्जुन चौटाला के बयान को लेकर आपकी क्या राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।